जब पश्चिमी बंगाल या कोलकाता की बात होती है तो सबसे पहले उल्लेख हावड़ा ब्रिज का होता है, और हो भी क्यों ना, ये ब्रिज जितना बड़ा, विशाल या व्यापार और यातायात के लिए महत्वपूर्ण है, उतना ही रहस्यमय भी है। हावड़ा ब्रिज के कई रोचक तथ्य हैं तो कई प्रकार के किस्से, कथा और कहानियां भी है, और उन्हीं में से एक दंतकथा है कि हावड़ा ब्रिज चाबी से खुलता था। तो आइए जानते हैं कि आखिर हावड़ा ब्रिज की चाबी किसके पास है। हावड़ा ब्रिज पूरे विश्व में अपनी बनावट के लिए विख्यात है, जो कि पश्चिमी बंगाल के कोलकाता और हावड़ा को आपस में जोड़ता है। ये असल में एक कैंटिलीवर ब्रिज है, यानी झूले जैसा पुल है। ये हुगली नदी के दोनों ओर बने केवल चार खंभों पर टिका है, जो बिना किसी नट बोल्ट के एक प्लेटफॉर्म पर बना हुआ है। मतलब मतलब साफ है कि जब ये ब्रिज खुलता ही नहीं तो फिर चाबी कहाँ से आई, और जब चाबी है ही नहीं तो फिर किसी के पास हावड़ा ब्रिज की चाबी कैसे हो सकती है। कुल मिलाकर बात यह है कि हावड़ा ब्रिज की चाबी का होना, हावड़ा ब्रिज की चाबी किसके पास है, या हावड़ा ब्रिज की चाबी अंग्रेज जाते जाते पानी में फेंक गए, जैसे सवाल सिर्फ दंतकथा या फिर यूं कहे कि सरासर झूठ अफवाह मात्र ही है। लेकिन लेकिन अब यहाँ एक सवाल जरूर आता है कि अगर हावड़ा ब्रिज की चाबी है ही नहीं तो फिर ये तरह-तरह के सवाल आए कहाँ से, या फिर इन कहानियों की शुरुआत कहाँ से हुई। इसको समझने के लिए पहले हावड़ा ब्रिज को इतिहास से आज तक समझना होगा। ध्यान रहे, हावड़ा ब्रिज के दो भागों का इतिहास है और हम पहले भाग दो को समझेंगे ताकि इस रहस्य को अच्छे से समझ सके। भाग दो, सन 1926 को new Howrah bridge act pass किया गया। ध्यान रहे, ये न्यू हावड़ा ब्रिज था, मतलब मतलब साफ है कि यहाँ पहले भी कोई ब्रिज था जिसका जिक्र आगे करेंगे। लेकिन इस ब्रिज का क्या हुआ, कई कारणों से इसका निर्माण टलता गया और फिर वक्त आया 1935 का, जब सरकार ने, यानी उस समय जो ब्रिटिश सरकार थी, उसने हावड़ा ब्रिज अमेंडमेंट एक्ट 1935 पारित किया।
और एक बीजेजे यानी Brathwaite and Jessop construction company को इसका टेंडर दे दिया। अब इस कंपनी ने 1936 में इस ब्रिज का निर्माण शुरू किया, जो कि 1942 को पूरा हो गया और 3 फरवरी 1943 को इसे आम लोगों के लिए खोल दिया गया, जो कि आज तक प्रतिदिन एक लाख से ज़्यादा वाहनों का वजन उठा रहा है। भाग एक, अब हम बात करेंगे भाग एक की। अभी हमने भाग दो में एक बात कही थी कि यहाँ एक पहले से ही ब्रिज था, तो यहाँ उसको समझते हैं। वर्तमान ब्रिज से पहले, मतलब सबसे पहले 1874 में हुगली नदी पर कोलकाता और हावड़ा दोनों शहरों को जोड़ने वाला एक पोंटून ब्रिज बनाया गया था, जिसको पीपा ब्रिज भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि ये ब्रिज लोहे के बने पीपों और लकड़ी की नावों के ऊपर बनाया गया था, मतलब ये नदी पर तैरता हुआ ब्रिज था। इस ब्रिज की एक खास बात थी कि इसको इस हिसाब से डिजाइन किया गया था कि इसको बीच में से अलग किया जा सके, मतलब ज़रूरत पड़ने पर दो अलग-अलग भागों में किया जा सके। इसकी एक वजह भी थी कि उस समय ज़्यादातर व्यापार हुगली नदी के माध्यम से होता था। चूँकि ये ब्रिज नदी पर तैरता हुआ ब्रिज था, इसलिए ये जहाज़ों का रास्ता रोक लेता था। इसलिए इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए जहाज़ों के आने पर इस ब्रिज को खोलकर दो भागों में बांट दिया जाता था और जहाज़ों को निकाल दिया जाता था। अब जब इन दोनों हावड़ा ब्रिज को समझ चुके हैं तो बात करते हैं हावड़ा ब्रिज की चाबी की। तो हुआ कुछ यूं होगा, ये सिर्फ अनुमान ही है कि कोई ऐसा व्यक्ति जिसने कई वर्षों पहले हावड़ा के पोंटून ब्रिज को खुलते और बंद होते देखा होगा और फिर कई वर्षों बाद इसी जगह बने कैंटिलीवर ब्रिज को देखा होगा। वैसे भी कहते हैं कि पहले के लोग ज़्यादा भोले होते थे और किसी भी चीज़ पर ज़्यादा नहीं सोचते थे, क्योंकि पुराना ब्रिज खुलता था जबकि नया ब्रिज ऐसा नहीं था।
इस बात को इस तथ्य से भी बल मिल जाता है कि वर्तमान ब्रिज का निर्माण देश की आज़ादी से कुछ ही वर्ष पहले हुआ था, तो लोगों को लगा होगा कि इस ब्रिज की चाबी को अंग्रेज साथ ले गए, या फिर किसी ने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि चाबी को अंग्रेज नदी में फेंक गए। जब बात कोलकाता से निकलकर आगे बढ़ी तो, तो बात से बात जुड़ती गई और बात का बतंगड़ बन गया। वैसे भी हमारे समाज में अधिकतर कुरीतियाँ, पाखंड या अतथ्यात्मक कहानियाँ ऐसे ही बनती है। इस पर आपका क्या विचार है, कमेंट करके बताइए। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, और हाँ, जब यहाँ तक आ ही गए हो तो जाते जाते इसको शेयर भी कर जाइए ताकि और भी लोगों तक ये जानकारी पहुँच सके। जय हिंद।